आपने चैनल मैथमेटिक्स पावर पॉइंट में आप सबीधा स्वावत है आज मैं आपके लिए कॉडिनेट जमेंटरी मेंट ट्रिक्स एंड ट्रिक्स लेगे आया हूँ जो competition में बहुत helpful होंगी questions आप चुटकी वजा वजागे करने वाले हो बस आप इस वीडियो में बने रहिए और अंग तक इस वीडियो को देखते रहिए देखिए सबसे पहले तो यह plane geometry है और plane geometry में जो दो perpendicular lines है वो planes को कितने पार्ट में डिवैड करती है four equal parts में तो जहाँ पर एक cross होती है उस point को हम zero से represent करते हैं और यह क्या कहलाता है हमारा horizon अब किसी point की location पहुचने के लिए जैसे आपको पी point की location पहुचना है suppose कर लो plane में मुझे यहाँ पहुचना है तो मुझे x के along चलना पड़ेगा y के along चलना पड़ेगा यहीं दो चीज़ें जब तक पता नहीं होंगी तब तक में उस exact location पे नहीं पहुच सत्ता plane जमेंट्री में तो जो यह x के along कवर डिस्टेंस मान ली हमने एक्स यहाँ पर आ गई हम और यह हो गई आपकी y-axis के along कवर डिस्टेंस और x और y को combine कर दें अगर audit pair की form में तो इसी को क्या बोलते हैं coordinates और यह हमारा जो प्लेड है तो पर्पेंडिकुलर नाइस में चार इकोल पार्ट्स में जो डिवाइड हिया है इनको क्या बोलते हैं coordinates first, second, third, fourth in fact आप लोग जानते होंगे कि first quadrant का sign plus plus क्यों होता है क्योंकि x की positive direction और y की positive direction से मिला हुआ होता है यह तो plus plus यहाँ पर second quadrant क्यों minus plus होता है क्योंकि यहाँ पर x की आजाती है negative direction और y की positive तो second quadrant का sign क्या होता है minus plus third quadrant का sign क्या होता है क्योंकि x की भी negative direction और y की भी negative direction माइनस माइनस और यह fourth quadrant में क्या हो गया plus minus यह quadrant के sign है लेकिन कभी-कभी at random question आता है तो हम यह figure नहीं बनाते हैं तो confused हो जाते हैं अब देखिए फटा-फट में आपको एक ट्रिक बताता हूं जिससे आप तुरंत quadrant के sign पर बेस motion कर लेंगे जैसे चार quadrant है मैंने पहले डाइगनल में प्लस प्लस लिख लिए यह पहला डाइगनल इसके बाद फिर minus minus फिर minus ठीक है यह first diagonal हो गया यह second यह third आप देखिए चार बार plus sign होने चाहिए चार बार चार बार मैनस तो हो गए बचे प्लेस पर क्या कर दीजिए बन गया चार बादरइंगा अब कोई पूछे आप से यह किस कौद्रेंट में है फ्लस माइनस प्लस माइनस खांग या fourth में यह fourth quadrant हो गया कोई आप से पूछे यह किसमें है माइनस प्लस कहां या second में तो आप माइनस कहां वहां यह थㅎ क फा प्लस माइनस four कोई का there are US – misbruर फॉर प्लस माइनस डिमानस माइनस मायनस और बच फ्लेस में प्लस अब खेंत लीजह और उटमेटिकल यह आप को चार बार ब्स चल जड़ेंगे अप देटीए एक question arise होदा है competition में distance of the point from the axis तो माल लिजेगा distance of point p x, y first from x axis देखिए अगर x axis से distance पूछ रहा है तो आग यही पर ही देखिए x axis से distance और distribution का मतलब होदा है shorted distance याई ही इस line तक आने के लिए आपका ही distance cover कर सकते हैं लेकिन आप कुँझ hy distance लेंगे सप मुस्क्रणों कि यह yep line है, इस point से आपको आना है तो आपका ही distance, यह भी distance है यह भी distance है, लेकिन हमें consider करनी होती है shorted distance, जो सबसे चोटी डिस्टेंस होती है तो यह प्रपेंटिकुलर डिस्टेंस है लेकिन कोडिनेट नेगिट भी हो सकते हैं तो फ्रोम एकसेस य का मॉट और मॉट का मतलब यह होता है एपसलूट वैलियू और एपसलूट वैलू का मतलब सर्फ नुमेरिकल आंसर देना है जैसे प्लस सब्सक्राइब करता है साइन नहीं प्रेडियूस करता है इसलिए आप डिस्टन्स निकाल लें के लिए मॉडूलस की हेल्प लीजिएगा ऐसे ही सेकेंड स्ब्सक्राइब किया अपिक यह थे लिएक्स से इसटन्स कितनी हो जाए कि यह हमारा वन गया राटेंगल और रेक्टेंगल की आपोजिट साइड इक्वल होती है तो यह दिस्टन्स आपकी किसके इक्वल हो गए एक्स के एक्वल यानि इस पॉइंट टो फॉस्ट में फॉर्थ में भी तो वाई एक्स से डिस्टिंस क्या हो जाएगी मॉड एक्स हो जाएगी तो अगर नेगिटिव साइंग भी होगा तो मॉडलस उससे क्या कर देता है हमेशा पॉजिटिव बना देता है तो यह बात आप जो है वो ध्यान रखिएगा अब जैसे एक कुशन देखते हैं टू कॉमा माइनस थ्री फाइंड दिस्टेंस अफ पॉड बना देखते हैं टू कॉमा माइनस थ्री फ्रॉं एक्सेश और य एक्सेश अप फ्रॉं एक्सेश प्रॉं एक्सेश चो दिस्टेंस होगी वो यकॉड़िन इसके बरावर हो गी तो यह आपको चलिए अब अब डिस्टेंस फॉर्मले को को डिस्कस कर लेते हैं एक्स वन वाई वन एक्स टू वाई टू मालीजे यह दो पॉइंट से कोडिनेट है तो सबसे पहले आप इन कोडिनेट को इस तरह से लिखिए और इसके बाद एस एस याद रखिएगा सजनी साजन आओ ससुरा यानि एस एस माने सब्ट्रक्ट फिर पहले एस माने सब्ट्रक्ट तो यानि भी इन्हें सब्ट्रक्ट कर दो दूसरा एस माने स्क्वेर यानि इन्हें स्क्वेर लगा दो ठीक है ए माने एडिशन ए माने एडिशन और इस एस माने स्क्वेर रूट एडिशन और उसका मदलब इसक्वार रूट यह यह तो यह फॉर्मूला होता है डिस्टेंस निकालने का सिंपल फॉर्मूला कभी गंश्यूजी मत होईएगा दोनों कोडिनेट्स को रखिएगा पहले कोडिनेट को फस्ट रो में सेकंड को सेकंड में ऐसे ऐसे यहाद रखि और एक चीज़ याद रखिएगा एक रिमार्क लिख लीजिए आप डिस्टेंस और पॉइंट एक्स वाई फ्रॉम ओरिजन इस यह याद रखिएगा कि जो फस्ट वार्डिनेट्स हैं उसमें इस एस को छोड़िए बस यहां से याद रखिएगा इस पहला आईए एडिश करिए अंडरूट ले दीजिए दूसरे वाले को तो यहां पर क्या है और है तो आपने क्या किया सबसे पहला है एक पॉइंट और देना सब्ट्रक्शन पर इस एस माने स्क्वेर एमाने एडिशन और एस माने स्क्वेर रूट है कि नहीं जब आपको कोई स्टैंस में आना है बड़ा एजीली अपने काम को बना लेना है यह कितना हो गया 16 प्लस 9 69 कितना हो गया 25 और 25 स्क्वेर रूट को इतना हो गया 5 आप यहां पर देखिए एकस टू 3-6 तुरंद को पढ़ता ही जब लगे आपको डिस्टेंस वाली बात है तो आप दोनों को पहले को गए थो फर्स्ट रहों आप पॉन सा रिलिस्ट याद रखना है ऐसेस समय यह सब्ट्रक्त अब टो मेंसेफ मांश सब्ट्रक्ट करेंगे तो माइनस माइनस हो जाएगा तो प्लस 6 आ जाएगा फिर इंपर क्या लगाना है इसक्वेर बीच में किसका साइंट लगा दिना ए गया यह आंसर आ गया 10 के बराबर तो अब स्क्वेरिंग कर दिए वो साइट x-3 का स्क्वेर प्लस 2 प्लस 6 8 का स्क्वेर और यह हो गया 100 तो x-3 का स्क्वेर इक्वल्स टू 100 माइनस 64 और 64 अगर आप हटा दोगे यहां से तो कितना जाएगा 36 और x-3 और इसको लिख सकते हैं 6 का स्क्वेर आपको यह पता है कि अगर दूरू साइट स्क्वेर हो और स्क्वेर हटाना हो तो एक साइट में कहा जाता है प्लस माइनस साइट यह अगर लेट साइट में भी नंबर पे स्क्वेर है और आपको अगर रिमूब कना है तो एक साइट में प्लस मैनस साइन दोस्तो लगा दीजिये गई तो तो आपने कैँ यह patents लगा दिया अब atmortPod लगा दिया तो नाइन और माइन और माइनस प्रीर ऑप्षण 9-3 तो तो 9 और माइनस 3 तो अनफॉर्चुनेटली इसके दोनों ही आंसर सही है लेकिन क्योंकि एक्सेस पॉजिटिव इंटीजर है इसलिए माइनस 3 वाला आंसर इग्नोर करें और 9 वाला आंसर ये वाला सही है आपका आंसर विल्कुल इसमें तो इस तरह से आप बड़े SSAS की ट्रि सीखते हैं अगर आप इस जो सिच्वेशन में जो मैंने यह लिखी है एक्सवन वाइवन एक्सटु आइटो दो वर्टेक्स दे रखें एकुलिटर ड्रेंगिल का थार्ड का पता नहीं है कि थार्ड क्या है यही तो कोश्चन होगा कि वाट इस थार्ड वर्टेक्स और इस से कुश्चन कॉम्पटिशन में आप दे हैं तो बस आप एक फॉर्मूला याद रखेंगा चुपकी वजा के इस कुश्चन होगा आप सॉल्ट कर लेंगे फॉर्मूला है एक्स वन प्लस एक्स टू प्लस माइनस अंडरूट थ्री वाइवन माइनस वाइडू डिवाइड ह्वाइड वाइड 2 यादी जब एक्सकस कोडिने का लेंगे अंडरूट 3 के साथ निकलना है म्लाइवन प्लस और लेकिन पैस यह मस हो जाएगे माइनस न्नी ठीकस्तित और माइनस ठ्रग्च प्लस लिएड टी लीजिए आपके आवे तीसरे वर्टेक्स इस फॉर्मूले से अब फटाफट इसकोशन को सॉल करते हैं 4,-4 यह हो गया x1y1 और –4,4 यह हो गया x2y2 चलिए फटाफट इसकोशन को सॉल करते हैं तो x1 की जगे 4, यह देखिए, x2 की जगे –4, plus minus under root 3, y1 की जगे –4, y2 की जगे 4, upon 2, y1 की value –4, y2 की value –4, minus plus under root 3, x1 की value 4 और –x2 है, तो minus minus क्या हो जाएगा, plus 4, upon 2, देखिए, 4 से 4 कैंसल, plus minus under root 3, minus 8, divided by 2, minus plus, cancel, minus plus, 8 under root 3, divided by 2, और यह कितने times हो गया, 4 times अब देखना, plus minus, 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 plus, 4 under root 3, minus plus, 4 under root 3, कहने का मतलब दो option मिले, पहला option उपर के sign लेजिए, minus 4 root 3, minus 4 root 3, दूसरा option नीचे के sign लेजिए, plus 4 root 3, plus 4 root 3, अब आप देख रहे हैं, कि minus 4 root 3, minus 4 root 3 तो option महीं नहीं है, यह option में है, तो आपका option कुन सा correct हो गया, C correct हो गया, तो आप बड़ी आराम से इस question को solve कर सकते हैं